हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने परिवार Polytechnic Club में। आज हम bihar polytechnic के प्रीवियस ईयर प्रश्न रसायन शास्त्र के 2016 में पूछे गए प्रश्नों का क्वेश्चन और आंसर देखेंगे। पहला प्रश्न हमसे कह रहा है, निम्नलिखित में से किस प्रक्रम में प्लेटिनम का उपयोग उत्प्रेरक के रूप में होता है। यहाँ आप उत्प्रेरक देख के सोच रहे होंगे कि उत्प्रेरक क्या होता है, तो आपके जानकारी के लिए आपको लाइफ से रिलेटेड हम आपको एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए, कभी भी हम लोग के गाँव में झगड़ा होता है या ए या बी, यानी दो व्यक्ति के बीच में, ये दोनों आपस में झगड़ा करेंगे तो कोई तीसरा आदमी आके या तो इसको चढ़ाने की कोशिश करेगा, मार मार फोड़ दे मुँह हाथ, ऐसे चढ़ाने की कोशिश करेगा, या फिर कोई आदमी आके इन दोनों को समझाएगा और झगड़ा करने से बचाता है। लेकिन ये दोनों इस लड़ाई में भाग नहीं लेते, ये अलग से ये तो इसको ही चढ़ाएगा या तो फिर इसको ही शांत करेगा। उसी प्रकार रासायनिक अभिक्रिया में हमारा उत्प्रेरक होता है, या तो रासायनिक गति को बढ़ा देता है या फिर घटा देता है। तो पूछ रहा है प्लेटिनम उपयोग होता है यहाँ पर किस प्रक्रम में, तो अमोनिया के ऑक्सीकरण द्वारा नाइट्रिक अम्ल बनाने में उत्प्रेरक के रूप में हम लोग प्लेटिनम का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न अब हमसे कह रहा है, अगला प्रश्न में आ जाएगा हम लोग का। अगला प्रश्न एक रिएक्शन दिया हुआ है, रिएक्शन में लिखा है two F E C L two plus C L two, two F E C L three में F E C L two है। देखिए यहाँ पर F E C L two है, इसका ऑक्सीकरण हुआ और यहाँ पर हम लोग का हो गया two F E C L three. जो ऑक्सीकरण होता है उसी का अपचयन भी होता है और अच्छा अपचयन ही हमारा अवकारक होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हम लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, एक न्यूमेरिकल है, किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा 0.1 तथा तुल्यांकी भार इतना है तो पदार्थ का परमाणु भार होगा। इसका एक फॉर्मूला है जिसे हम आपको वीडियो के अंत में सॉल्व करके बता देंगे, आप वीडियो में बने रहिएगा, आपको थोड़ी भी दिक्कत नहीं होगी। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, प्रयोगशाला में नाभिकीय संलयन विधि प्रयोग नहीं करते हैं, क्यों? प्रयोगशाला में हम लोग नाभिकीय संलयन विधि नहीं करते। नाभिकीय संलयन से आपका रिलेटेड क्वेश्चन, नाभिकीय संलयन हम लोग के सूर्य पर होता है जिससे हम लोग को ऊर्जा मिलती है, और हाइड्रोजन बम में भी नाभिकीय संलयन होता है। वहीं परमाणु बम की बात की जाए तो वहाँ नाभिकीय विखंडन होता है। तो नाभिकीय संलयन हम लोग प्रयोगशाला में क्यों नहीं करते हैं? तो उसके लिए हम लोगों के अत्यधिक ताप की आवश्यकता होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हम लोगों का करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कर रहा है, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? यहाँ बताना कौन सा कथन असत्य है। पहला कथन को हम पढ़ते हैं, परमाणु के संयोग से अणुओं का निर्माण होता है, परमाणु अविभाज्य है, एक ही तत्व के सभी परमाणु एक जैसे होते हैं, एक ही तत्व के परमाणु का रासायनिक गुण समान होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, परमाणु अविभाज्य है।
ये हम लोगों का असत्य कथन है, बाकी हम लोगों का सभी इनमें सत्य कथन है। अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा है, संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं परमाणु के। संयोजी इलेक्ट्रॉन, तो ऑप्शन है हमारे पास सबसे भीतरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन, बाहर से दूसरे नंबर कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन, दूसरे कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन। संयोजी इलेक्ट्रॉन सबसे बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉन को हम लोग संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं, जो सबसे बाह्यतम कक्षा में उपस्थित हो। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रक छड़ बनी होती है। तो नाभिकीय रिएक्टर में हमारा नियंत्रक छड़ बनी होती है कैडमियम की, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हम लोगों का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न कह रहा है, आधुनिक रसायन विज्ञान के जन्मदाता है। तो आधुनिक विज्ञान के रसायन के जन्मदाता हमारे लेवोसियर हैं, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है, क्यों? आप लोग भी गौर किए होंगे, जब भी आप लोग प्रेशर कुकर में खाना बनाते हैं तो खाना जल्दी पकता है। इसका कारण क्या है? तो जल का क्वथनांक बढ़ जाने के कारण हम लोगों का खाना जल्दी से सीज जाता है, अर्थात खाना हम लोगों का जल्दी से पक जाता है। अगला प्रश्न है, व्युत्क्रम अनुपात के नियम की पुष्टि होती है निम्न यौगिकों में। व्युत्क्रम अनुपात की पुष्टि की यहाँ पर बात की गई है, तो यहाँ करेक्ट आंसर हम लोग का ऑप्शन नंबर है C O two, C H four और एच टू ओ व्युत्क्रम अनुपात के नियम की पुष्टि करता है। अगला प्रश्न है, नीले थोथा यानी C U S O four dot five H two में जल की प्रतिशतता होगी। परमाणु भार सभी का दिया हुआ है और इससे हम लोगों की जल की प्रतिशतता पूछी है। हम आपको न्यूमेरिकल वीडियो के अंत में एक एक करके कंप्लीट करा देंगे विथ फार्मूला के साथ। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है F E C L three का जलीय विलयन। तो F E C L three का जलीय विलयन हम लोगों का अम्लीय होगा, यानी option number B, option number A हम लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न हम लोगों से कह रहा है, निम्न में अति अस्थायी अवस्था निरूपित करती है। तो अति अस्थायी अवस्था निरूपित हम लोगों का संतृप्त विलयन करता है। अति अस्थायी अवस्था हम लोगों का संतृप्त विलयन प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कह रहा है, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर एनोड पर प्राप्त प्राप्त होगा। तो सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित होते तो एनोड हम लोग का पॉजिटिव होता है और यहाँ पर क्लोरीन निगेटिव होता है, तो पॉजिटिव की ओर हमारा निगेटिव आकर्षित होगा, यानी कि क्लोरीन हम लोगों का करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न कह रहा है किसी आवर्त में बाएं से दाएं बढ़ने पर तत्वों की तत्वों की क्या होती है? धन विद्युतीय प्रकृति बढ़ती है, धात्विक प्रवृत्ति बढ़ती है, आयनिक त्रिज्या बढ़ती है, तत्वों के ऑक्साइड की क्षारीय प्रकृति घटती है। देखिए यहाँ पर ऑप्शन आपको घुमा के दिया गया। अगर आवर्त सारणी में हम लोग बाएं से अगर दाएं की ओर जाती हैं तो धीरे धीरे वो धात्विक गुण खोता है और अधातु की ओर बढ़ता है, यानी अधातु का ऑक्साइड हम लोगों का क्षारीय प्रकृति की होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हम लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कृत्रिम गोल्ड यानी कि रोल्ड गोल्ड होता है तो एल्यूमिनियम ब्रांज होता है। अगला प्रश्न हम लोगों का है मीथेन और ऑक्सीजन की समान मात्रा को एक खाली बर्तन में 25 डिग्री सेल्सियस पर मिलाया गया, कुल दाब में ऑक्सीजन द्वारा आंशिक आंशिक दाब होगा। ये भी हम लोगों का न्यूमेरिकल है, इसका करेक्ट आंसर एक बटा तीन होगा। न्यूमेरिकल वीडियो के अंत में मैं आपको अच्छे से बता दूंगा। अगला प्रश्न है सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है, तो सल्फर डाइऑक्साइड का हम लोगों का जलीय विलयन होता है अम्लीय होता है। अगला क्वेश्चन है ऑक्सीजन गैस है, तो ऑक्सीजन गैस नहीं अम्लीय और न ही क्षारीय है गैस है। अगला प्रश्न है सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट प्राप्त किया जाता है, मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट कैसे प्राप्त किया, तो उच्च ताप पर यदि हम लोग गर्म करेंगे तो सोडियम बाइकार्बोनेट यानी खाने वाला सोडा से सोडियम कार्बोनेट कपड़ा धोने वाला सोडा बन जाएगा। एक खाने वाला सोडा होता है, अगर हम लोग अत्यधिक उच्च ताप पर गर्म करेंगे तो वो सोडियम कार्बोनेट में परिवर्तित हो जाएगा। अगला प्रश्न अब हमारा है धोवन सोडा का सूत्र है, तो धोवन सोडा का सूत्र हम लोगों का हो जाएगा N A two C O three dot ten H two, यानी ऑप्शन नंबर बी हम लोगों का करेक्ट आंसर। अब आप लोग इसे याद कैसे रखें, देखिए कपड़ा धोने में हम लोग को बहुत सारे पानी लगते हैं, यानी दस बाल्टी पानी मान लेते हैं हम लोग, यानी टेन एच टू। अब आप सोच रहे होंगे टेन एच टू ओ यहाँ भी है, टेन एच टू है, तो याद कैसे नहीं। यहाँ देखिए N A two C O three है, थ्री है, धोने में हम लोग का कितना अच्छा है तीन, धो वन, यानी N A two C O three ten H two O. I hope कि अच्छे से समझोगे। अगला क्वेश्चन है लकड़ी होती है, लकड़ी होती है मतलब यहाँ पर कहना है कि लकड़ी क्या होती है, तो इसका करेक्ट आंसर हम लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कार्बोहाइड्रेट का मिश्रण। अगला प्रश्न है यदि किसी हाइड्रोकार्बन को क्षारीय के एम एन ओ फोर के विलयन में प्रवाहित करें और वह रंगहीन हो जाए तो हाइड्रोकार्बन निम्न में से कौन सा होता है। यहाँ पर हमें हाइड्रोकार्बन बताने, तो करेक्ट आंसर हम लोगों का option number A C two H four हो जाएगा।
प्राकृतिक रेशम है। तो प्राकृतिक रेशम यहाँ पे हमें बताना है जो प्राकृतिक रूप से हमें प्राप्त होती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर पॉलीएमाइड होगा जो हमारा प्राकृतिक रेशम है, प्राकृतिक रूप से यह प्राप्त होती है हमें। अगला प्रश्न है, फेन प्लवन प्रक्रम में प्रयोग होने वाला तेल है, यानी झाग प्लवन विधि या फोर्थ पोलराइजेशन मेथड भी कहते हैं, उसमें हम लोग को पाइन ऑयल यानी कि चीड़ का तेल का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे दुर्बल अम्ल, दुर्बल अम्ल ध्यान दीजिए, जब भी दुर्बल अम्ल की बात की जाए अगर इसमें C W H carboxylic acid रहे तो वही हम लोग का करेक्ट आंसर होगा, सबसे दुर्बल अम्ल यही है। अगला प्रश्न है, नीचे दिया गया समीकरण एस ओ टू का कार्य दर्शाता है जो कि है, मतलब यहाँ समीकरण दिया गया two H two S plus S O two react करके हमारा बना two H two O plus S three, तो बताता है एस ओ टू का, का क्या कार्य दर्शाता है। तो यहाँ ध्यान दीजिए एस ओ टू के पास ऑक्सीजन था और यहाँ पर इसका ऑक्सीजन खत्म हो गया, यानी कि इसका अवकरण हुआ, यानी अवकरण हुआ तो हमारा अर्थात ऑक्सीकारक का काम किया, यानी ऑप्शन नंबर सी हम लोग का करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है नाइट्रोजन मैग्नीशियम के साथ अभिक्रिया करके बनाती है, तो नाइट्रोजन मैग्नीशियम के साथ हम अभिक्रिया करके M G three N two का निर्माण करती है। अगला प्रश्न है C H C L three का I U P S C नाम बताना है। सी एच सी एल थ्री का I U P S C नाम ट्राइक्लोरोमीथेन, ट्राइक्लोरो मतलब क्लोरीन यहाँ पर तीन गो इसलिए ट्राइक्लोरो, आई सी एच है यहाँ इसलिए यहाँ पर मीथेन का काम कर रहा है, यानी ट्राइक्लोरोमीथेन हो जाएगा। तो जैसा कि हमने कहा था कि न्यूमेरिकल इस वीडियो के अंत में करेंगे, तो अब हम न्यूमेरिकल को करते हैं। प्रश्न तैंतीस हमारा एक न्यूमेरिकल था। प्रश्न तैंतीस में कह रहा है किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा 0.1 तथा तुल्यांकी भार बत्तीस दशमलव दो आठ, तो पदार्थ का परमाणु भार निकालना। तो परमाणु भार निकालने के लिए पहले सबसे पहले हमें इस फार्मूला को देखना होगा। फार्मूला हमारा क्या कहता है, परमाणु भार बराबर होता है तुल्यांकी भार गुने दो, लेकिन हमारा क्वेश्चन में संयोजकता नहीं दिया गया, वहाँ पर 0.1 उसका विशिष्ट ऊष्मा दिया गया है, तो हम संयोजकता पहले निकालेंगे। संयोजकता निकालने के लिए हम इस फार्मूला का उपयोग करेंगे, तुल्यांकी भार गुने संयोजकता बराबर निकटतम परमाणु भार। फिर अब एक दिक्कत हो जाती है कि प्रश्न में हमें निकटतम परमाणु भार नहीं दिया गया, तो अब हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, निकटतम परमाणु भार। तो पदार्थ का निकटतम परमाणु भार बराबर होता है 6.4 बटा विशिष्ट ऊष्मा। विशिष्ट ऊष्मा हमारे प्रश्न में दिया गया है जो कि 0.1 है। तो सबसे पहले हम पदार्थ का निकटतम परमाणु भार निकालेंगे। तो पदार्थ का निकटतम परमाणु भार बराबर हो जाएगा यहाँ पर हमारा सिक्स पॉइंट फोर बटा विशिष्ट ऊष्मा, जो कि प्रश्न में हमारा जीरो पॉइंट वन था, यानी इसे डिवाइड करने के बाद हमारा सिक्सटी फोर है, यानी पदार्थ का निकटतम परमाणु भार अब हम निकाल चुके हैं। अब हमें निकालना है इसकी संयोजकता। तो संयोजकता निकालने के लिए हमें फॉर्म दूसरे फार्मूला का उपयोग करना हो, जो है तुल्यांकी भार गुने संयोजकता इक्वल टू निकटतम परमाणु भार। तो यहाँ पर सबसे पहले हम तुल्यांकी भार बत्तीस दशमलव दो आठ लिख लिए, इंटू संयोजकता बराबर हो जाएगा परमाणु का निकटतम भार, जो कि यहाँ से हमने निकाला। उसके बाद इसे सॉल्व करने पर संयोजकता निकालने के लिए 64 में बत्तीस पॉइंट दो आठ से हम लोगों ने डिवाइड किया। उसके बाद हमारा आया वन पॉइंट नाइन एट, जो कि अप्रोक्सीमेट है हमारे टू के, इसलिए हमने इसे टू लिख लिया। अब हमें प्रश्न में पूछा गया था परमाणु भार। परमाणु भार का सूत्र यहाँ पर था तुल्यांकी भार गुणे संयोजकता। यहाँ परमाणु भार निकालने के लिए हम लोगों ने बत्तीस पॉइंट दो आठ यानी कि उसका तुल्यांकी भार गुणे दो जो संयोजकता हमारा आया है वो लिखे। अब ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न को बनाने के लिए हम लोगों ने इतने ये फार्मूला का उपयोग किया। ये फार्मूला आपको मस्ट रिमेंबर होना चाहिए, क्योंकि ये आपका previous year question है और आगे भी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा। अब अगला न्यूमेरिकल हम लोगों से क्या कहता है, अगला न्यूमेरिकल कर रहा है नीले थोथे यानी C U S O four dot five H two में जल की प्रतिशतता है, मतलब इसमें सी यू एस ओ फोर में जो फाइव एच टू है जल कितना परसेंट है। तो हमें यहाँ पर परमाणु भार सभी का दिया हुआ है, सी यू का सिक्स पॉइंट फाइव, सल्फर का बत्तीस, ऑक्सीजन का सोलह और हाइड्रोजन का वन। तो सबसे पहले प्रश्न बनाने के लिए हम नीले थोथे का अनुभार निकालेंगे। अनुभार निकालना आई होप शायद आप अच्छे से जानते होंगे, लेकिन यहाँ पर एक बार देख लीजिए। यहाँ पहले कॉपर है सी यू, तो हम लोगों ने सिक्स पॉइंट थ्री फाइव लिख लिया। फिर यहाँ पर सल्फर एस है, इसलिए हम लोगों ने बत्तीस लिखा। फिर प्लस देके ओ फोर ऑक्सीजन का हम लोगों का सोलह होता है, इसलिए चार गुने सोलह लिख लिए, डॉट है इसलिए वहाँ प्लस फिर दे दिए। फिर five H two O, H का हम लोगों का वन होता है, यहाँ दो एच है इसलिए हम लोगों ने दो लिखा है, ऑक्सीजन का सोलह होता है। इसे कैलकुलेट करने पर हमारा दो सौ उनचास दशमलव पाँच आता है। अब हम नीले थोथे में जल का अनुभार निकालेंगे। नीले थोथे में जल का अनुभार, तो यहाँ फाइव एच टू है यानी फाइव लिखे, एच का यानी हाइड्रोजन एक यानी दो है इसलिए हम लोगों ने दो लिखा, और ऑक्सीजन एक यानी कि सोलह इसलिए हम लोगों ने सोलह लिखा, और कितना है पाँच एच टू इसलिए हम लोगों ने पाँच से गुना किया और यह नाइन्टी आ गया। अब नीचे आ गया अभिष्ट जल का प्रतिशत, यानी अभिष्ट जल का प्रतिशत में हम लोगों का आ जाएगा जल का अनुभार बटे नीले थोथे का अनुभार। जल का निकालना इसलिए जल हम लोग ऊपर रख ऊपर रखेंगे, फिर नीचे नीले थोथे का अनुभार रखेंगे, उसमें सौ से गुना कर देंगे, यानी कि नाइन्टी डिवाइडेड बाई दो सौ उनचास दशमलव पाँच गुने सौ आ जाएगा। इसे सॉल्व करने पर हम लोगों का थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट आ जाएगा। आई होप कि आप सभी न्यूमेरिकल अच्छे से समझोगे। अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।